Hi friends, welcome to back my channel. तो फ्रेंड्स, मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा कि जो mission youth Jammu and Kashmir government द्वारा जो एक स्कीम लॉन्च की है, उस पर आपको जो है कैसे जो है रजिस्टर करना है अपने आप को। और इसके साथ ही जैसे हर पंचायत के अंदर youth club बनाए जाएंगे, और ये सब मैं आपको इस वीडियो में प्रोसेस बताऊंगा कि आपको इस पोर्टल पे कैसे रजिस्टर होना है। अगर आपको कोई भी गवर्नमेंट जॉब चाहिए होगी, आपका यहाँ पे रजिस्टर होना बहुत ज़रूरी है, ताकि इसके बाद कोई भी जो है प्राइवेट जॉब है, ताकि गवर्नमेंट को पता चलेगा कि कितनी अनएम्प्लॉयमेंट है। और अगर किसी जॉब के रिलेटेड अगर कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए होगी तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। मैं आपको बता दूं कि Jammu and Kashmir mission youth के बारे में आपको कैसे रजिस्टर वहाँ पे करना है। आपको यहाँ पे टाइप करना है mission, mission youth Jammu and Kashmir. जब आप यहाँ पे ये लिखोगे mission youth Jammu and Kashmir, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। फिर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद फ्रेंड्स आपके पास ये वाला पेज ओपन होगा। जब आप इस पेज पर आएंगे उसके बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा रजिस्टर नाउ, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे फ्रेंड्स, उसके बाद आपको डायरेक्टली नीचे आ जाना है थोड़ा सा। यहाँ पर नीचे आने के बाद आपको यहाँ पे दिख रहा होगा मोबाइल नंबर। यहाँ पे आपको अपना जो है मोबाइल नंबर फिल करना है। आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा आप यहाँ पे फिल करेंगे। उसके बाद आप गेट ओटीपी के क्लिक करेंगे। जब आप गेट ओटीपी पे क्लिक करेंगे उसके बाद आपके पास एक ओटीपी आएगा। वो जो ओटीपी आपके फ़ोन नंबर पर आएगा वो आपको यहाँ पर फिल करना है। ओटीपी यहाँ पर जब आप फिल करोगे इस ओटीपी वाले सेक्शन में, फिर आपको यहाँ पे वेरीफाई ओटीपी करना है। तो आपका ओटीपी जो है वेरीफाई हो जाएगा। फिर उसके बाद आपको यहाँ से फॉर्म फिल करना शुरू करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं आपसे सबसे पहले मांगेंगे कैटेगरी। आप यहाँ से देख सकते हैं आपको किस कैटेगरी में अपना फॉर्म भरना है। स्पोर्ट्स पर्सन हो, स्टूडेंट हो, सोशल इनोवेटर हो, आप जो भी हैं आप यहाँ से क्लिक कर लीजिएगा अपनी। तो फिर आपको यहाँ से जो है नाम लिखना है। आपको यहाँ पे आपको अपना नाम दे देना है, जो भी टेंथ की मार्क्स कार्ड पे है वो वाला नाम आपको यहाँ पे फिल करना है। फिर उसके बाद आपको अपनी एज बतानी है। आपकी जितनी भी एज होगी, अगर ट्वेंटी है तो ट्वेंटी टिक कर लेना है। फिर उसके बाद आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, अगर मेल हो तो मेल सेलेक्ट कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको पेरेंटेज देनी है, यानी कि आपको अपना फादर का नाम देना है यहाँ पे। फिर आपको यहाँ पे नाम पेरेंटेज देने के बाद फिर आपको यहाँ पे ईमेल आईडी देनी है। आपकी जो भी ईमेल आईडी है आप यहाँ पर फिल कर लेना। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे मांगेगा एड्रेस। आपका बिल्कुल करेक्ट अपना एड्रेस देना है आपको, जहाँ पर आप रहते हो प्रेजेंट एड्रेस आपको देना है, और अपना परमानेंट एड्रेस भी यहाँ पे आपको देना है। फिर नीचे आता है तहसील, आपको यहाँ पर अपनी तहसील भरनी होगी, आपकी जो भी तहसील है आप यहाँ पर लिख लीजिए। फिर उसके बाद मांगेगा डिस्ट्रिक्ट, आपकी कोई भी डिस्ट्रिक्ट है, कुपवाड़ा है, बारामूला है, श्रीनगर है, जम्मू है, उधमपुर है, आप यहाँ पे फिल कर लीजिए। फिर उसके बाद आपको फिर से कैटेगरी पूछेगा। वो जो ऊपर वाली कैटेगरी थी वो एक अलग थी फ्रेंड्स, ये वाली कैटेगरी जो है ये अलग है। आप यहाँ से देख सकते हैं, यह आपकी रिजर्वेशन कैटेगरी होती है, S C, S T, O B C जो भी है आप यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए।
तो फ्रेंड्स उसके बाद आपके पास आता है क्वालिफिकेशंस। क्वालिफिकेशंस आप यहाँ से देख सकते हो, टेन प्लस टू है, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है, आपकी जो भी क्वालिफिकेशन है आप यहाँ पे फिल कर सकते हो। अगर आपने टेंथ ही पास किया है या आपने एट्थ ही पास की है तो आपको बिलो टेन प्लस टू लिखना है। यहाँ पे below ten plus two click करके यहाँ पे आ जाएगा। फिर आपको अपनी क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पे देनी है। अगर आपने एट्थ पास ही किया तो आप यहाँ पे लिख सकते हो कि मैंने एट्थ पास ही की है। फिर उसके बाद आप यहाँ पे अपना इकोनॉमिक स्टेटस बताओगे कि आपको जो इकोनॉमिक स्टेटस है वो क्या है, रहने वाला है, बीपीएल है, एपीएल है। बीपीएल राशन कार्ड होता है जो आपका, उसी के हिसाब से होगा। अगर बीपीएल राशन कार्ड है आप बीपीएल कर लीजिए, एपीएल है तो एपीएल कर लीजिए। फिर उसके बाद आता है वर्किंग स्टेटस। वर्किंग स्टेटस पर क्लिक करने के बाद आपसे यहाँ पे पूछेगा स्टूडेंट हो, एम्प्लॉयड हो, अनएम्प्लॉयड हो। आप इसमें से कोई भी सेलेक्ट कर लीजिए। अगर स्टूडेंट हो तो स्टूडेंट सेलेक्ट कर लीजिए। फिर आपको यहाँ पर कोई अपनी नोटेबल अचीवमेंट्स देनी है। आपने कोई इंटरनेशनल अवार्ड लिया है या नेशनल अवार्ड लिया है, स्टेट लेवल अवार्ड लिया है, आपने डिस्ट्रिक्ट लेवल अवार्ड लिया है, वो आपको यहाँ पर फिल करनी है। फॉर एग्जांपल आपने डिस्ट्रिक्ट लेवल का अवार्ड लिया है तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। फिर उसके बाद आपको यहाँ पे वोकेशनल ट्रेनिंग डन पूछेगा कि आपने कोई वोकेशनल ट्रेनिंग की है, जैसे कि आईटीआई होती है उस टाइप की अगर कोई ट्रेनिंग की है तो आप यहाँ पे टिक कर सकते हो। फिर अगर फॉर एग्जांपल की है, येस लिखोगे, फिर उसके बाद आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। अगर आपने फॉर एग्जांपल प्लम्बर की की है तो आप यहाँ पे लिखेंगे प्लम्बर। ऐसे आपको प्लम्बर लिखने के बाद आपको यहाँ पे पूछेगा volunteering to work with team mission youth. यहाँ पे आपको वॉलंटियरिंग के लिए पूछ रहा है कि जो मिशन यूथ टीम है उसके लिए आप वॉलंटियरिंग रहते हो, आप यहाँ से येस कर सकते हो, नो कर सकते हो। अगर आप हो तो येस कर लीजिए, नहीं हो तो नो कर लीजिए। फिर उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पे पूछेगा if yes mention area of expertise. अगर आप एक वॉलंटियरिंग का काम करते हो तो टीम मिशन यूथ के साथ, तो आप यहाँ पे अपना, आपको जो अपना एरिया एक्सपर्टाइज करना है। फिर उसके बाद आपको पूछेगा यहाँ पर एक्सपेक्टिंग फ्रॉम मिशन यूथ, क्या आपको जो मिशन यूथ है उससे क्या एक्सपेक्टिंग है, यानी कि आपको स्किल ट्रेनिंग है। स्किल ट्रेनिंग होगी फ्रेंड्स, जैसे अभी हिमायत की ट्रेनिंग करवा रहे थे उस टाइप की ट्रेनिंग्स होती हैं। तो अगर आपको एजुकेशनल स्कॉलरशिप की जो है आपको इससे जो है आपको जो एक्सपेक्टिंग है आप वो वाले भी टिक कर सकते हैं। अगर आप कोई जॉब के लिए चाहते हो तो आप यहाँ पे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी चाहते हो तो ये भी क्लिक कर सकते हो। अगर आप चाहते हो कि आपको अगर काउंसलिंग, रिक्रिएशनल स्पोर्ट्स इवेंट्स, मतलब आपको जो भी इससे एक्सपेक्टिंग है आप वो वाला फिल कर लीजिए। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कर देता हूँ स्किल ट्रेनिंग। फिर आपको लास्ट में दिख रहा है रजिस्टर नाउ. आपको यहाँ पर जब आप क्लिक करोगे, यहाँ पर क्लिक करने के बाद फिर आपका फॉर्म जो है टोटली फिल हो जाएगा। आपका फॉर्म फिल होने के बाद आपकी, आपने जो ईमेल यहाँ पे डाली हुई थी उसके ऊपर आपको एक आईडी मिल जाएगी। वो आईडी आपको हमेशा के लिए संभाल के रखनी है फ्रेंड्स, आपको कभी भी वो आईडी काम आ सकती है। तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं वीडियो आपको बिल्कुल समझ आ गई होगी। आपको इस चैनल पर हर एक वीडियो मिल जाएगी जम्मू एंड कश्मीर के रिलेटेड। तो फ्रेंड्स आप इस चैनल पर चेक भी कर सकते हैं। अगर आपको और भी कोई वीडियो चाहिए तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching the video. तब तक के लिए बाय बाय।